नमस्कार रशिक मिद्रो आप देख रहे हैं दवन नियूस दवन नियूस में आप सभी दर्शबु का हर्तिक स्वागट हैं समाचारों की सुर्वात करने से पहने एक दशन आते हैं आज की सुर्कियों पे चार साल की बच्ची ने पेंटिंग्स में इंडिया और एशिया वूब ओफ रेकॉर्ड में अपना स्थान बना कर नाम किया रोशन वल्सर जीरपी पुलिस थाने में आयजित लोग दर्बार में ट्राफिक कमुदा रहा था अहम दमन में सथा सर्वेक्षन के अंदरगत निकाली गई थी रेली जुड़े थे वीविद समाज के लोग दमन में राजबासा वीबाग द्वारा हिंदी पक्वाड़ा का हुआ प्रारम अब समाजा विस्ता असे वापि सहित समग्र वल्सर जीले का नाम रोशन किया एक चासार की बच्ची ने पेंटिंग में इंडिया ओफ एश्या बुक और रेकॉर्ड में अपना स्थान अंगित किया वापि समित समग्र वल्सर जीले का नाम एक फूल जैसी छोटी सी बच्ची ने वीश्वफ वलक पर रेकॉर्ड बुक में दर्जे करवाया है चार साल की टुईजा ने पेंटिंग शेत्र में सबसे छोटी उम्रके कलाकार के तौर पर इंडिया बुक और रेकॉर्ड और एश्या बुक और रेकॉर्ड में अपना स्थान अंकित किया है वलसार के डॉक्टर अंकिता और सपन मरजदीनी की चार साल की पूत्री त्विजा के विवित मनमोहग पेंटिंग का एक एक्जिवेशन वापी में गेलेक्सी होटल में रखी गई थी एशिया बुक औफ रेकॉर्ड और इंडिया बुक औफ रेकॉर्ड की एजुकेटर शांतनु चोहार ने मैडल और रेकॉर्ड बुक देकर बच्ची को सनमान किया था त्विजा ने इस रेकॉर्ड के लिए 25 से 51 के अन्वास पेंटिंग बनाये है यहां आएक कला प्रेमियों ने भी टीजा की कला को सर रहा था तो तो मारे अंवे रेवानू के लिए हैं? बल्शार हम बल्शार रेवानू शागा मालए बराबक्र मायी डॉटर ने चैए था विए प्राउड फ्रव्र बेटिंग अथी ब्कॉर्ण और भॉटर लिवोरी आपने लिच्ची के पेंटिंग अन्ने आजे आपनी सामेशे तमने के विली ते ख़र पड़ी के एना आ टेरेंट छे आने प्रोच्छान कुरू पारू जोई एने सिस्टर जे छे ए ए ए एवडी वरस्नि ते एंटी करता करता है ने को आजे अपनी सामेशे आना पचाड़ी के वी मेना तदे सवार नान पंटी करता है जाते जाने करियो छे कोई मेनत एव उपए जाते जाते करी ना थी ए एनी पुटा नी आवड़क छे आ जे आ तमारे सामेशे जाने अने खनी जाने हमारे जाने जाना प्यंकिंग हो फानी जगह ऊची पड़ रहें गिए और अने थ्यारे मारी वाइफ भी डॉक्टर छै और अने वो मारी पुछा रहे तेना तरफ ते क्यों आपने प्रस्टान बेड़ों कि शोकुरी ना तरफ ती भी घणु सारों एने सपोर्ट छे रजा के हुगे प्रस्टान बेड़ों कि शोकुरी ना के आली चौपड़ा माच ग्यान लेओं अगर देखे ये इंडिया बुक आफ रिकॉर्ट्स और एशिया बुक आफ रिकॉर्ट्स एक संसा है ये उन बच्चो को रिगनेस करती है जिनके अंदर काफी एक्स्टार्डिनल टैलेंट होता लिए ये तीन साल की महस्ट बच्ची है और इसने कैन्वस पेंटिंग एक्जिबिशन यह वी तक की यंगेस आटिस्ट है इसका अपने कैन्वस एक्जिबिशन हुआ है पेंटिंग का इसकी पेंटिंग यहां से औक्ष्ण में भी जाएंगी और वो एक चैरिटी को में ने का भाई आप कि ठीके बच्ची है कितनी पेंटिंग से उन्होंने का अभी हमारी ही हमने का देखे 25 तो हमरा कम से कम स्टैंडर तब यह एक रिकौर्ड माना जाएगा यह तो आप 20 बना जीजे 22 बना जीजे हम्हार का रिकॉर्ड नहीं लिया सकते हम लोगरना स्टैं वलसार जी आईपी पुलिस स्थाने में लोग दर्बार आयोजित किया गया है जिसमें वलसार नगर पालिका के सब्वियों जागरूत नागरी और रिक्षाचालो को सहीद बड़ी संख्या में लोग उबसित रहे थे रिल्वे स्टेशन के बहार हो रही ट्राफिकी समस्या का निकाल लाने के लिए और रिल्वे स्टेशन के प्लैटफोर नंबर एक पर महिलाओ को बैठने के लिए अलग व्यवस्ता करने के लिए और रिल्वे स्टेशन पर जी आरपी पुलिस चौकी बनाने के लिए मांग की गई थी इस लोग दर्बार में वलसार नगर पाली का सब्य कलपेश पटेल हेमलता बेन पटेल मेमुद बेन राणा जागरुत नागरी रियाज अजमेरी सहीत और ब्रामा और मोगरवाडी रहिस बड़ी संख्या में उपस्तित रहे थे और जीरपी पुलिस के संतोषकारक का अंगरी के लिए जीरपी पुलिस थाने के पी एसो गजुभाई पटेल का अभर्व्यक्त किया गया था दवन में स्वस्ता सर्वेक्षन के अंदरगर निकाल गए थी डेली जुड़े थे विवीद समाज के लोग दवन को स्वच्छ बनाने के लिए स्वस्ता अभ्यान चलाया जा रहा है तो उसी के साथ जिल्ला पंचायत द्वारा स्वस्ता का शर्वेक्षन चल रहा हो पंचायतों के हर एक घर में पहुँच कर स्वस्ता के बारे में लोगों को जागरूत किया जा रहा है पंद्रा दीन तक चले इस अभ्यान में लोग ने भी अपना सहयोग दिया तो उसी अंतरकट धोलर चार रस्ता से रेली भी निकाली गई थी जो सभी पंचायत के वाडों में घुमी थी विवित समाज के सभी लोग इस रेली में जूड़े थे साथ ही स्कूल इछात्र भी इस रेली में जूड़े थे और आने वाले दीनों में भी स्वच्छता का अभ्यान ऐसे ही चलाया जाएगा और लोगों को जगरूत किया जाएगा देशबर में स्वच्छता का सर्वेक्शन चल रहा है इस परदेश में भी रेली के माध्यम थे जिला पंचायत का कारेकर्म था पंचायत को जो दिया गया थे उसमें पंचायत में हर घली हरी हर महला गरगर जागे लोगों को समझाना है स्वच्छता के प्रती जागुरता लानी इसका कार की स्कूल के बच्चे गाउं के सब लोगों के साथ सभी सदस्वय निये रेली निकाली थी अठरा तारीक से तीस तारीक तक यह जो पूरा पंदरा दिन का सर्वेक्षन अभ्यान रहा उसमें हर जगे स्वच्छता करने का पंचायत ने काम किया है और आने वाले दिनों में सबसे अच्छा स्वच्छ पंचायत हो उसकी सब लोग ने यहां संकल पलिया और एक लिए लिगा है उचन क्या यह रेली कहां से कहां तक दे वसमें यह डोलर चारास्ता से लेके सभी वाड जितने हैं उस वाड में हम घुमें वीविद समाज के ल तो उसी तरह इस साल भी हिंदी पक्वाडे के राजबहसा विपागद्वारां जिसकी सुरुआत गुरुवार से की गई है जो एक सप्था तक चलेगी साथ ही कई स्पर्धाओं का आयोजन भी किया जाएगा तो पहले दिन बज्चों के लिए ड्राइंग स्पर्धा का आयोजन किया गया था साथ ही दीव्यांगों के लिए स्पर्धाओं का आयोजन किया गया था जिसमें कर्मचारी, स्कूली छात्रों एवं कर्मचारी गण भी जूड़ सकते हैं साथ ही एक सप्ता के अंदर विवित कारेक्रोमों का आयोजन भी किया जाएगा हिंदी का ही हिंदी ईक्वारा का आयोजन किया गया दोजार अठा ओ और हमारे गफार की तरफ जासरी प्रजेतम हैं दीव कि इतने भी विवा हैं उनके करमचारी, उनके करमचारियों के परवाद के जन, स्कूल के बच्चे जो सब इसमें बड़े पढ़ चड़ के उच्छा से इसमें अपना हिस्सा लेते हैं, तो आज इसका शुबारम हमारे सच्चिव श्री मीरवर्दन जी के करकल उसे, वो करमचारी दीप में चला के उसका शुबारम किया गया है, और आगे एक हफते गंदा अंदर पड़ी सारी हमने प्रतियोगता का गोग्राम बना रख गया है, वो इसके इसके इसाब से कर रोज करेंगे, और फाइनली जोगी नहीं प्रतियोगी ती करेंगे, और दूसरा कि जो पब्लिक के साथ को इसका इस्तिमाल करेंगी, तो उसका अपने सिटिजन के साथ जो कनेक्ट है, वो बहुत अच्छे से बन पाएगा, तो यही हमारा देश है और इसी उप्राश के देशे, इसी उप्रतियों के लेके कम इस पूरे कारेकल का है, और यह आशाय की बहुत समबल रहेगा, कि बहुत सारे लोग इसमें पाटिस्प्रिस्पिटेंगे, दमन में दमन टूरिजम की और से कार्निवल कारेकल का आयोजन किया गया है, छातरों की प्रतिबा को बाहर लाने के लिए बहुत सारे इवेंट भी रखे गये हैं, छातरो गुरुवार को नेशनल स्पोर्ट डेबी हो ड्राइंग कॉमप्रिशन का भी आयोजन किया गया था ये कार्निवल में आयोजित ड्रॉंग स्परधा में टोरिजम ठीम रखी गई थी बहुत सारे छातरों ने भी हिसा लिया था साथ ही कईस परधाय आयोजित की जाएगी ना निदमन फोर्ट के अंदर ये कार्निवल हो रहा है जो सेकेंड सिप्टमबर को पुर्ण होगा ये तूरिजम की तरफ से एक हफते का एक कार्निवल दा दमाओ जो हमने पोर्चगीज थीम पे रखा है वो एक एवेंट माननिय परशाशक साब के मार्ग दर्शन में और उनके देशा निरदेश में आयोजित किया गया है इसमें जो बच्चों के अंदर बड़ों के अंदर दमन में जो छुपमी प्रतिपा है उसको भी हमने ढूंड के उसको एक हाइट तक लेके जाने का प्रियास किया है और इसमें बहुत सारे इवेंट्स रखे गए हैं जिसमें दमन आइडल जिसमें की सिंगिंग कॉम्पिटिशन किया जाएगा कि हमारा पोर्ट्रगेईज है हमारे पास इतना पुराना उसको भी हमने सारे बच्चों को दिखाने के लिए इसका योजन किया इन्डश्टिल टूर भी आयोजन किय इस के अंदर जिसमें कि हमारी अच्छी अच्छी इंडश्ट्रिस है जमको न Bears हाल फिलहाल टूरिजम शेत्र के लिए भी खोल दिया है ताकि जो टूरिस्ट आते हैं वो भी यहां पर आकर देख सकेंगी किस तरह से हमारे यहां पर टेक्स्टाइल की इंडस्ट्रिस हैं और इसके अलावा हमारा पोली कैब है बहुत सारी अलग अलग डिफरेंट डिफरेंट है स्कोट के सागी है तो वह सब दिखाने के लिए भी बच्चों को वह भी हमने टूर करवाया है इसके अंदर और आज जो है आज नैशनल शासक साब ने इसमें निर्देश दिया कि बागी तो नेशनल स्पोर्ट्स देपे बागी सब स्पोर्ट्स तो होती हैं कि इस बार हम दिव्यांग बच्चों के लिए विशेश रूप से कुछ करें तो इसलिए हमने इनका आज दिव्यांग बच्चों का soft wall throw का competition रखा और साथ-साथ इनके लिए कुछ soft components भी रखे जैसे उसके अंदर अभी आप देख रहे हैं कि बच्चों ने drying competition में कितना अच्छा अच्छा perform किया इसके लावा evening में भी एक cultural performance जो है वो दिव्यांग बच्चों के दवारा रखी गई है जिसमें हमने वलसाड से भी ग्रूप बुलाए हैं और वो बच्चे बहुत अच्छा perform करते हैं तो भी मैं निवेदन करूँगा कि सभी लोग बड़ी संख्या में आएं और उसका अनंद लें हमारे भी एक दो दिव्यांग बच्चे कुछ flute बहुत अच्छा बजाते हैं कुछ और भी कुछ बहुत अच्छा cultural performance करते हैं तो उन सब को भी आज हमने invite किया है इसके अलावा एक केत की दवे का गुजराती ड्रामा भी बड़ अच्छा आज इविनिंग में organize किया गया है तो नानी दमन फोर्ट के अंदर पूरा event हो रहा है और ये function जो है 2nd September को conclude होगा उस दिन भी हमने हसे कवी भी बुलाए हैं उससे पहले भी हमारा singing और डांसिंग का जो है फाइनल 1st September को है तो 2nd को price distribution रहेगा हाथ से कवी का रहेगा जितने भी इसके अंदर winners हैं उन सभी को भी हम सम्मानित करेंगे और वो अपनी अपनी performance भी देंगे हमारे यहां पारिवारिक पार्टियां जैसे की birthday, marriage anniversary, social gathering, corporate meeting के लिए सभी प्रकार की व्यवस्था की जाती है वेज खाने के सोखीनों एक बार हमारे जैका रेश्टोरेंट की अवश्य मुलाकात ले और नॉन्वेज के शोखीनों के लिए उमेश होटल का सिर्फ नाम ही काफी है हमारे यहां सभी प्रकार के व्यंजन हमेशा तुरंत बना के परोशा जाता है हमारे यहां रहने के लिए उत्तम सुविधा है नौनेशी एवं एसी सिंगल रूम डबल रूम की विवस्था भी है एक बार आएंगे तो बार बार आएंगे होटल उमेश एर कंडिशन बार एंड फेमिली रेस्टोरेंट चार रस्ता नारी दमन हमारा कॉंटेक नंबर है 0260-2254-855 मोबाइल नंबर है 9227464899 95863-45649 क्या आप 10,000 से ज्यादा किमत के ब्रांडेट कंपनी के मुबाइल नहीं करीच सकते हैं? क्यों नहीं खरीच सकते हैं? जरूर खरीच सकते हैं एम के मुबाइल शॉप में आईए और आपका मंचाह मुबाइल खरीदिए वो भी आसान किस्तों पर यहीं नहीं, आप किसी भी बेंक के क्रेडिट या डेबिट कार पर आसान किस्तों में मुबाइल खरीच सकते हैं इतना ही नहीं, हमारे शॉरूम में हर प्रकार के मुबाइल ऐसे सरीज उपलब्द है साथ ही सभी प्रकार के मुबाईल हमारी कुशल कारीगरों द्वारा रिपेर किये जाते हैं तो एक बार हमारी MK मुबाईल शोरूंग की किसी भी साखा की मुलाकात लीजी और अपना मन चाहा मुबाईल लेकर जाई MK मुबाईल तीन बद तीना निदमन दूसरी साखा है Fortune Square चलावापी तीसरी साखा है Balaji Complex कोपली रोड छीरीवापी एवं चौथी साखा है Central Complex National Highway No.8 औरवाड उद्वाडा RS लक्ष्मी पार्क हवे तमारा विस्तार मा स्वच्छे वातावरनी संगा थी सप्नानु घर पड मेडवी सको छो तो हवे आवी रहेल छे सोड फडिया उद्वाडा गाम कुलक रोड उपर लक्ष्मी पार्क जहां तमने मडसे विशेश सविधाओ जेवी के सोसाइटी नो एंट्रेंस गेट मेइन गेट पर CCTV कैमेरा RCC रोड स्ट्रेट लाइट टैमज कंपाउंड वाल प्रोजेक्ट दरेक्टने परसनल बोरिंग टैमज पूर्ता स्टोरेजनी पाणी नी टाकी फूल टैरेस वाटर प्रूफिंग वीद मोजेक टाइल्स दरेक्टे परसनल में गेट बालकनी मा सेफ्टी ग्रिल तथा दादर्मा एसेस रेलिंग लोन सविधा उपलब्द टाइटल क्लियर प्रोजेक्ट फूल फर्निश्ट फर्नीचर साथे तैमज पीओपी साथे किचन पॉइंट, सोफा सेट, कबाट, बेड तो तमारा आ सप्नना घर ने साकर करवा माटे आजेश बुकिंग करावो बुकिंग माटे अमारों कॉंटेक्ट नंबर छे 800-0055-56-6 श्री फर्टिलिटी एंड आईवी एफ सेंटर फोप फर चाइडलेस कपल्स नी संतान दंपत्यों माटे खुश कबर संग प्रदीस दंबर मापन आईवी एफ टेस्ट यूप द्वारा प्रेग्नेंसी अईवी प्लग्द सुविधाओ नी संतान पणानी प्राथमीक तपास IVF, IUI, XE, Blastosis Transfer, Hysteroscopy, लेप्रोस्कोपी, डोनर एक, डोनर स्पर्म अमारू सर्नामू शे स्री फर्टिलिटी एन आईवी एफ सेंटर, ब्रांच ओफ लाइफ केर मल्टी स्पेशालिटी होस्पिटल, बीजा माडे सार्वजनीक स्कूलनी पाछल, खारी बाड नानिदों मड़। अमारू कोंटेक नमबर शे 98251-49662 ब्रेक के बाद आपका स्वागत हैं। दमन में विकलांगों के कल्यान एवं उत्थान कारियों के प्रगती की हुई शमिक्षा। दमन में विकलांग लोगों के कल्यान और दशा शुधार के जारी कारियों की प्रगति की उच्च तर्य बैठक में शमिक्षा की गई सामाजिक न्याई एवं शर्शक्तिकरण मंत्रालाई नए दिली के मुखे आयूक्त डॉक्टर कमनेश पांडे ने सच्ची वालाई मोटी दमन के सभागार में कलेक्टर संदीप सी सहित सुबत्र अधिकारियों के साथ बैठक की और दमन दिव में विकलांगों के कल्यान अध किये जा रहे कामकाज की रिपोर्ट भी देखी गई जहां भी विकलांगों की सेवाओं की उपलब्धा में कमी नजर आई दिखी तो उन्हों ने फोरण उसे सुधारने के निर्ड़श दिये इस मीटिंग के बाद नए आयूक्त डॉक्टर कमलेश ने समिक्षा बैठक के बारे में जानकारी देते हुए कहा की यह रिटुन दौरा है जिसमें हमने विकलांगों की वास्तविक स्थिती को जानने का प्रयास किया है पेशन, शिक्षा, विकलात, प्रमान, पत्र जैसे शेत्र में स्थितिया अच्छी है लेकिन स्वास्ताई जांत, पुन्नवास, कार्मिक ठाचे जैसे स्शेत्र में काफी कुछ किया जाना बाकी है उमीद है कि इन जर्यातों को पूरा करने की दिशा में संग प्रशाशन ठोस कदम उठाएगा मैं हाद दमान इंदिव में इस्टेट रिवु के लिए आया 1995 के POD Act के Section 57 और RPD Act 2016 के Section 74 के अनशार भारत सरकार को Chief Commissioner के निउक्ति करना उसका प्राविजन है उसमें और Chief Commissioner को Disability में जो भी सरकार पैसे खज करती है उसकी मौनिटरिंग करना दिव्यांगों कोई समस्या है कोई complaint है कोई grievances है तो उसको redress करना यानि क्वासी judicial civil court का power है तिसरा इस्टेट में कानुन कितना लागू हो रहा उसको review करना और चौथा annual report प्रिपेर करना जो पार्लामेंट में रखा जाता है यह चार मुख कार है यहां इस्टेट रिवु के लिए आया यह तीस महिने में मेरा यह 32 इस्टेट है रिवु का इस्टेट में यहां पर चुकि छोटा राज्य है दमंदिव मिलाकर के कई धाईला की अबादी है यहां गौर्णमेंट के सारे सिस्टम इंडिपेंडेंट होना कठीन है क्योंकि आफिसर्स की भी कमी है यहां डिसेबिल्टी डिपार्टमेंट के लिए इस्टेट कमिस्नर का फुल फ्लेज चार्ज कभी नहीं रहता है और यहां जो कलक्टर हैं वही सेकरेटरी भी हैं वही डिरेक्टर भी हैं और वही इस्टेट कमिस्नर भी हैं हमारी पहली दस बहुत से मिटिंग उनके साथ में हुई इस्टेट में क्या कुछ चल रहा है क्या आउशकता और यहां महसूस हो रही है सिस्टम में क्या चेन लाए जा उसके बारे में वारता हुई और अभी सभी डिपार्टमेंट के सेगर्टी के साथ बैट करके यहां पर अनेक विश्यों की चर्चा हुई है यहां की अबादी में दिव्यांगों की जो संख्या है करीब 2196 है और इसमें इन्होंने करीब 1799 को Disability Certificate इसु किया है यह अच्छी संख्या है बारत सरकार ने एक नई स्कीम UDID की सुरुवाद की है Unique Disability ID इसु करना आपको पता है जो समान सर्टिफिकेट डिसेबिल्टी के गौर्णमेंट इसु करती है राज सरकार और वो केवल उस राजे में लागू होता है लेकिन इस समस्या के समधान के लिए UDID सुरू किया भारत सरकार ने यह UDID सरवत्र पूरे देश में सभी रिपार्टमेंट में लागू होगा और इस समय मध्द पदेश और राजस्थान नमबर एक पर हैं तीन लाग से जादे UDID जनरेट कर चुके हैं लेकिन यह छोटा राज भी सेकंड फेज के स्टेट में था ठ्रेनी यहां हो गई है लेकिन एपॉइंट्मेंट कोईडिनेटर का UDID यहां भी करना है और यहां भी जल्दी सुरू इस प्रकार का भी सिस्टम यहां हो इसकी वारता हुई दूसरा सेर्टिफिकेट यहां इसी होता है तो डॉक्टर्स के लिए कोई मेडिकल बोर्ड के बैठने का दिन निश्चित नहीं है जनकारी मिली कि जब भी दिव्यांग आते हैं सर्टिफिकेशन हो जाता है लेकिन मैंने कहा कि आप ठीक है रोज होता है लेकिन एक देर निश्चित करिए और उस दिन दिव्यांग उस सुचना पाएगा उसको निश्चित ही सर्टिकेट रोज दिन प्राप्त होगा दातरनागर हवि़िये सिल्वासा सही टोकर खाडा स्तीत आनं नगर में श्रीकृष्ण जनमोचचाव के उपलग्षे में तयार याम ज़ोड़ो पर दातरनागर हविली सिल्वासा में हर वर्ष्ण के भाती इस वर्षण भी समात से वी विक्रम यादव एवं उनकी टीम द्वारा सिल्वासा टोकर खाडा स्थीत आने नगर में श्रीकृष्ण जनमत्सव के उपलक्ष पर 2009-2018 के रातरी के समय भजन संधिया श्रीकृष्ण जाकी का आयोजन एवं महाप्रशात का आयोजन भी किया गया है जिसमें मन मोहग जाकी दर्शन के साथ बोजपूरी गायक अनेलियादव एवं निशाराज के बीज बजन संधिया का कड़ा मुकाबला भगतों की भारी बीड में देखने को मिलेगा इसी तरह सिल्वासा स्थीट टाउन होल में इसकोन ट्रश्ट द्वारा श्रीकृष्ण जनमुच्व मनाया जाएगा श्रीकृष्ण जनमुच्व के अफसर पर आमली स्थीट गायतरी परिवार द्वारा गायतरी मंदिर में भगती संधिया एवं लोग डाइरा का आयोजन किया गया है इसी बीच किलवणी नाका चारस्ता स्थीट तीन नौ दोहजर अट्राक के शाम करीब चार बजे मरठी समाज का राजे ग्रूप एवं व्यपारी एशुशिशन द्वारा दही हंडी मटकी फोड का उत्सव मनाया जाएगा हर वार्ष की बात इस साल भी दो तारीको आनंग नगर में किस्जन मस्टमी का आयोजन रखा गया है हम सभी क्रिश्ण भक्तों से अनुरोद करते हैं कि उक्त समापे सा पजवार आ करके भजन का आनंद ले और महाप्रसात का भी आनंद ले सिल्वासा स्थी टोकरकाणा आयोजन समीति द्वारा किया गया था इस कारेकराम का शुभारम मुख्य अतित्यों द्वारा दी प्रज्वलित करके किया गया इस अवसर पर पदारे हुए महमानों ने समाजेक समर्शत्ता के विशह पर चर्चा करते हुए नजर आये इस अवसर पर समाजेक समर्शत्ता समीती ने बताया कि हम इस योजना के मात्यम से समाज में प्रतियक शेत्र में रहने वाले अलग-अलग समाज के लगों को एकत्रीत करके समाज में शमर्शत्ता बनी रहे उसके लिए प्रयत्न किया जाएगा आज जो समाज में जातिय हिंसा हो रही है उसे कैसे रोक के इस पर चर्चा वीचारना की गई इस दोरान सभी समाज के उपस्सिती बायों ने एक दुसरे को राखी बान कर रक्षाबन्यत का भी उच्सव मनाया इस अवसर पर लाहनु बाबा, वक्ता राज़ेश भहिराणा, थम्बी जी, सुनिल जी, रामराज मीना, सुभास जी, आदिव व्यक्ती विशेश रुप से उपस्सित रहे थे जिक गाए उसमाजойд के परतेख छेत्र में रहने वाले अलगलग सुमाज़ेश भी रहे हैं उसकों कमसे कम करके समाज में एक रस्ता लाई जाए उसके siRis इसमें हमारे परजाई सेक लहु बाबा आये उन्होंने अपना मारगतसंदी आसिरोधन दिया दुछरा जो विभाग संग चालक हैं मानने राजिसबाई राणा उन्होंने अपना उद्बोधन दिया और समाज में एक रस्ता बनाए रखने के लिए अपने इसमें उन्होंने अपने यह आईमाता मंदिर में रखा गया है और आईमाता मंदिर के तरस्टी है उन्होंनों भी अच्छा सवयुग लिया और इस कारेकर में भाग लिया अपका नाम? सुबाज कठारी वापी में एक बार फिर से पुलिस ने सराब की तशकरी करते तिन अलग अलग पैतरे को आजमाते बूटले गारों को शराब के जथे से पुलिस ने धर्दबोचा जिसमें वापी के पास मोराई मामा कबाब की होटल के सामने से गीता बेन हीरा भाई पटेल निवासी बिली मो के पास से एक होंडा कार नंबर M101 PA 5705 को पुलिस ने रोग कर तलाश लेते उसमें से 87,200 की सराब के जथे के साथ आरोपी हार्दी क्रमिस शेश पाल निवासी सुरत को गिरफतार किया गया दूसरी और मोराई चेकपोर्स के पास से पुलिस ने मारोती 800 जीजे 15K 9595 को रोग कर अंदर जाज करते पुलिस ने 47,350 रुपे का मुद्दामाल कबजे में लेकर आरोपी धने शुकर बंडारी उद्वाड़ा को लग को गिरफतार किया था समाचारों के अंदर में आए इंटर से लाड़े आज की सुर्कियों भी चार साल की बच्ची ने पेंटिंग्स में इंडिया और एशिया बूप आफ रेकॉर्ड में अपना स्थान बना कर नाम किया रोशन वल्चर जियर्पी पुलिस थाने में आयजित लोग दरबार में ट्राफिक का मुदा रहा था अहम दमन में स्वत्था सर्वेक्षन के अंदरगत निकाली गई थी रेली जुड़े थे विवित समाज के लोग दमन में राजबासा विबाग द्वारा हिंदी पक्वाडा का हुआ प्रारम तो यह थे अब तक के दमन इसको समाज चाल नहीं समाज चाल नहीं करना हमें साथ फिर्म लेगे नमस्कार झाल नहीं समाज चाल नहीं समाज करना है